Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं आपके पार्टनर की current feelings आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर क्या हैं। आज आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, इस रिलेशनशिप को लेकर आपके पार्टनर का माइंडसेट आज किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। आपके पार्टनर की एनर्जीज आज किस तरह की रहने वाली हैं, उनका माइंडसेट आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर आज किस तरह का रहने वाला है। तो पहला कार्ड है अवेकनिंग का कार्ड है। The next card over here is the hermit का कार्ड है। The next card is the chariot का कार्ड है। The next card is muse of materials का कार्ड है। The next card is two of emotions का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर एट ऑफ वॉइसेस का कार्ड है। आज मॉर्निंग में आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोचने वाले हैं। आपके सामने वो अपने इमोशंस को किस तरह से रखा करते थे इसके बारे में सोचने वाले हैं, और आप कितनी खूबसूरती से उनके इमोशंस को समझ लिया करते थे, उन्हें गाइडेंस दिया करते थे। आप किस तरह से इक्वल गिव एंड टेक का रिलेशनशिप अपने पार्टनर के साथ निभा रहे थे, और बल्कि आपके एफर्ट्स उस रिलेशनशिप में हमेशा से ज़्यादा रहे हैं, इसके बारे में आज आपके पार्टनर मुझे सोचते हुए मॉर्निंग के टाइम पर नज़र आ रहे हैं। मॉर्निंग में आपके पार्टनर को ऐसा लगेगा कि वो एक वॉरियर है और वो इस रिलेशनशिप की जो भी प्रॉब्लम है इसे बहुत अच्छे से फाइट कर सकते हैं। आपके पार्टनर बहुत ही ज़्यादा बैलेंस में आने की कोशिश करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, लेकिन जब आपके पार्टनर आगे की ओर बढ़ेंगे ना तो आपके पार्टनर को कोई रास्ता नज़र नहीं आएगा। आपके पार्टनर को ऐसा लगेगा कि वो जहाँ तक पहुँच गए हैं ना इस रिश्ते में, अब उससे वापस जा पाना उनके लिए मुमकिन नहीं है। वो यहाँ तक किस तरह से पहुँचे हैं, क्या गलतियाँ उन्होंने की हैं, इसके बारे में आज आपके पार्टनर मुझे सोचते हुए नजर आ रहे हैं। आपके पार्टनर को ऐसा लगेगा जब भी वो कदम आपकी तरफ को बढ़ाते हैं तभी उनकी ज़िंदगी के अंदर कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशन स्टार्ट हो जाती है, और इस कॉम्प्लिकेटेड एनर्जी से किस तरह से बचा जा सकता है ये उन्हें कभी समझ नहीं आता है। आपके पार्टनर आज सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन की एनर्जीज में रहेंगे, जिसकी वजह से वो काफ़ी डाउन फील भी करेंगे। आपके पार्टनर को ऐसा लगेगा कि अब ये रिश्ता अटक चुका है। चीज़ों को वो अलग पर्सपेक्टिव से आज ज़रूर देखने वाले हैं कि ये चीज़ें किस तरह से हुई, क्यों हुई, पहले उन्होंने किस तरह से फैसले लिए, अब वो किस तरह से सोच रहे हैं, इन सारी चीज़ों का कंपैरिजन आज आपके पार्टनर करने वाले हैं, लेकिन आपकी तरफ को कोई मूवमेंट वो क्रिएट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके पार्टनर को ऐसा लगेगा कि उन्होंने आपको आपकी लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा दुख दिया है और उन्हें इस चीज़ का कोई हक नहीं है कि वो आपकी लाइफ को दोबारा से डिस्टर्ब करें। गिल्ट की एनर्जीज तो आपके पार्टनर की नज़र आ रही हैं, लेकिन फिर आपके पार्टनर ये सोचेंगे कि अभी उन्हें अपने इमोशंस पर थोड़ी सी लगाम लगानी चाहिए और आपके पार्टनर बहुत प्रैक्टिकलिटी के साथ अपनी लाइफ को जीने की कोशिश करेंगे। आपके बारे में क्या फील कर रहे हैं ये आज आपको उनके किसी एक्शन से पता नहीं लगेगा। आपके पार्टनर अपने करियर पर टाइम स्पेंड करने वाले हैं, आपके पार्टनर अपने करियर को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। इसमें से आ, इन चीज़ों को देखते हुए आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो बहुत ज़्यादा नाराज़ भी होंगे कि आपके पार्टनर को अपनी लाइफ को स्टेबलाइज करने की पड़ी हुई है और इस रिलेशनशिप के बारे में आपके पार्टनर बिल्कुल भी फोकस्ड नहीं है। देखिए, आपके जो पार्टनर हैं ये उनका एक तरीका है चीज़ों को कॉम्प्लिकेशन से बचाने का, तो आप अपने पार्टनर को ना अंडर एस्टिमेट मत कीजिएगा और आप अपने पार्टनर को, को लेकर जजमेंटल मत होइएगा। आपके पार्टनर शायद ये कुछ टाइम ज़रूर ले रहे हैं ताकि वो इन एनर्जीज़ को समझ पाए। दूसरा, आपके पार्टनर की एनर्जीज़ के अंदर ज़रूर कोई परिवर्तन तो आया है, ये परिवर्तन अभी कुछ दिनों में और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। और मैं एक चीज़ स्टार्टिंग में आपको बता नहीं पाई, ये जो एनर्जीज़ हैं ये जनरलाइज्ड एनर्जीज़ हैं, आप सबके साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट ज़रूर होंगी। तो यहाँ पर इसी वजह से मैंने किसी ज़ोडिएक साइन के बारे में बात नहीं की है। आपके जो पार्टनर हैं वो डिप की एनर्जीज़ की ओर ना चले जाए और उनकी एनर्जीज़ पॉजिटिव होती रहें, उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में 1010 हार्ट ज़रूर टाइप कीजिएगा और अपने पार्टनर को एनर्जीज़ की टर्म्स में ज़रूर सपोर्ट कीजिए। आपके रिलेशनशिप में किस तरह के चैलेंजेस का सामना आपके पार्टनर कर रहे हैं या आप कर रहे हैं, अगर इस चीज़ को जानना चाहते हैं तो मैं रात को साढ़े नौ बजे इसी चैनल पर एक डिटेल्ड वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए, आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिलेगी। ठीक है, आइए जानते हैं डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं इस रिलेशनशिप के रिगार्ड में। डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए, आइए जान लेते हैं। डिवाइन आपको कहना चाहते हैं कि your loved ones are safe. आप इस चीज़ से मत घबराइए कि आपके पार्टनर बिल्कुल बदल गए हैं, वो अब आपसे प्यार ही नहीं करते हैं। उनके लिए प्रोटेक्शन आपको मिल रही है। आपके पार्टनर आपको सेफली ही अपनी लाइफ में दोबारा मिल सकते हैं, लेकिन उसके लिए उनकी जो सिचुएशंस हैं उन्हें समझने की कोशिश आपको करनी चाहिए। ये गाइडेंस डिवाइन आपको दे रहे हैं। सो आई होप आज की एनर्जीज को आप बहुत अच्छे तरीके से चैनलाइज कर पाएंगे, अपनी समझदारी से चैनलाइज कर पाएंगे। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.